हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे online learning platform Maulik learning में। आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे डेटा टाइप्स इन python. तो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं सबसे पहले what is data type. तो देखिए, डेटा टाइप हर लैंग्वेज में बहुत ही, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है जिसको समझना बहुत ज़रूरी है। तो उसके नाम से ही पता लग रहा है डेटा का टाइप। अब देखिए, जो python जो लैंग्वेज है उसमें क्या होता है, हर चीज़ क्या होती है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड। क्योंकि python क्या है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, तो हर चीज़ क्लास और ऑब्जेक्ट के टर्म में होगी। तो यहाँ पे डेटा क्या है, क्लास और ऑब्जेक्ट के टर्म में होगा। तो उस किस टाइप की क्लास हम यूज़ कर रहे हैं उसका डेटा टाइप, मतलब उसकी किस टाइप की क्लास है उसको ये रिप्रेजेंट करेगा। तो यहाँ पे जो क्लास होगी वो हर क्लास का जो करेक्टरिस्टिक्स और उसका बिहेवियर क्या होगा, अलग अलग टाइप से होगा। तो उसको जो python लैंग्वेज है वो जो बिल्ट इन टाइप या प्राइमरी डेटा टाइप के टर्म में प्रोवाइड कर रही है उसको कैटेगराइज हम करते हैं अलग अलग टाइप में। सबसे पहले आता है न्यूमेरिक टाइप। तो न्यूमेरिक टाइप में कौन कौन सी क्लासेस आती हैं, जैसे इंटीजर आती है। इंटीजर क्लास के अंदर होल नंबर आते हैं जैसे one two three four. Float class आती है जिसमें फ्रैक्शनल वैल्यू जैसे one point two four, one point four six इस टाइप से आएंगी। फिर आती है कॉम्प्लेक्स क्लास। कॉम्प्लेक्स क्लास के अंदर हम क्या आते हैं, जैसे x plus Y जे के फॉर्मेट में होती है, जहाँ पे x real part है और y क्या है, इमेजिनरी पार्ट है। दूसरा कैटेगराइजेशन जैसे कलेक्शन टाइप है। कलेक्शन टाइप नाम से ही पता लग रहा है कि ये ग्रुप ऑफ डेटा या ग्रुप ऑफ वैल्यूज़ के ऊपर वर्क करेगा। तो इसके अंदर जो क्लासेस आती हैं उनमें कौन कौन सी क्लास आती हैं, इसमें पहली आती है स्ट्रिंग क्लास, जो कि स्ट्रिंग वैल्यूज़, करेक्टर्स वैल्यूज़ का कॉम्बिनेशन होती है। लिस्ट आती है, इसको हम डिस्कस करेंगे। टपल क्लास आती है, सेट क्लास आती है, डिक्शनरी क्लास आती है। ये सब की सब के सब के है ग्रुप ऑफ वैल्यूज़ पे वर्क करते हैं। इन, इनका इंडिविजुअल video lecture हम नेक्स्ट आने वाली video lecture सीरीज में डिस्कस करेंगे। इसके बाद आता है बुलियन टाइप। बुलियन टाइप के अंदर, बुलियन क्लास के अंदर दो वैल्यू पे वर्क करती है, ट्रू और फॉल्स के ऊपर ये वर्क करती है। लास्ट वन है बाइनरी। बाइनरी जो कि बाइनरी डेटा के ऊपर, बाइनरी वैल्यूज़ के ऊपर वर्क करती है। तो इसमें बाइनरी के अंदर क्या है, कैटेगराइजेशन में दो क्लासेस आती हैं, एक बाइट और दूसरा बाइट एरे आता है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं <clears throat> numeric data type. तो न्यूमेरिक डेटा टाइप में पहले इंटीजर आ रहा है, तो उसका एग्जांपल देखते हैं। जैसे यहाँ पे python एक स्क्रिप्ट लिखी है इक्वल टू टेन, यहाँ पे टेन वैल्यू हमने टेन क्या होल लिटरल वैल्यू है जो कि होल नंबर है। और इसका टाइप चेक करने के लिए python में एक बिल्ट इन फंक्शन होता है टाइप फंक्शन, जो कि उसका टाइप रिटर्न करता है, और प्रिंट फंक्शन क्या करता है, उसको डिस्प्ले करता है, प्रिंट करता है। तो यहाँ पे इसका आउटपुट क्या है, क्लास क्या है, I N T आती है। ऐसे ही फ्लोट क्लास है, फ्लोट का एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पे स्क्रिप्ट लिखी है, यहाँ पे equal to ten point four, तो literal value ten point four है, यहाँ पे पॉइंट के बाद डेसिमल पार्ट आ रहा है, तो ये फ्लोट वैल्यूज़ के ऊपर वर्क कर रहा है। तो यहाँ का यहाँ पे भी प्रिंट कमांड के अंदर हम टाइप फंक्शन यूज़ करेंगे, तो ये इसका टाइप जो है क्लास फ्लोट रिटर्न करेगा। सिमिलरली कॉम्प्लेक्स क्लास के लिए जो कि x plus Y जे के फॉर्म में, में होती है। यहाँ पे a equal to four plus three j है। तो यहाँ पे प्रिंट करके हम टाइप ए चेक करते हैं तो यहाँ पे इसका आउटपुट जो है क्लास क्या है, कॉम्प्लेक्स ए रिटर्न करता है। चलिए इसको प्रैक्टिकली डेमोन्स्ट्रेट करके देखते हैं विजुअल स्टूडियो कोड पे। तो चलते हैं विजुअल स्टूडियो कोड पे, वहाँ पर हम इसको रन करके देखेंगे प्रैक्टिकली कैसे वर्क करता है। तो यहाँ पे न्यू फाइल पे जाएंगे आप और यहाँ पे python फाइल सेलेक्ट कर लिया और यहाँ से आप python की स्क्रिप्ट लिखना स्टार्ट करेंगे। हम न्यूमेरिक टाइप पे डिस्कस कर रहे हैं। तो सबसे पहले हमने ए इक्वल्स टू टपो टेन लिखा और इसको प्रिंट कर दिया। इसका प्रिंट हम चेक करेंगे टाइप ऑफ ए क्या है, इसको करेंगे और यहाँ पे टाइप फंक्शन लगाएंगे हम और यहाँ पे ए का टाइप चेक कर लेगा। सिमिलरली हम क्या करेंगे, इसको कॉपी कर लेते हैं और फिर हम चेक करते हैं बी फंक्शन, बी ले लेते हैं और यहाँ पे टेन पॉइंट फोर हमने कर दिया और प्रिंट टाइप ऑफ बी हम चेक करेंगे और यहाँ पे बी का बी का टाइप भी है यहाँ पे हमें मिलेगा। सिमिलरली हम यहाँ पे फिर से कर लेते हैं, ए इक्वल टू हम सी ले लेते हैं, c equal to four plus three j ले लेते हैं और और यहाँ पे टाइप ऑफ सी चेक करते हैं कि क्या उसका टाइप ये रिटर्न करता है यहाँ पे। तो हमने यहाँ पे python स्क्रिप्ट लिख ली, उसको बाद इसको फाइल को लिखने के बाद फाइल के अंदर जाके इसको सेव कर लिया। कंट्रोल प्लस एस करके भी सेव कर सकते हैं आप। इसका नाम दे देता हूँ मैं num dot P Y नाम से सेव कर देता हूँ। अगर ऑलरेडी बना होगा तो मैं इसको ओवरराइट कर देता हूँ। इतना करने के बाद ये मेरी फाइल बन चुकी है, मैंने इसको python स्क्रिप्ट लिख दी है और इसको सेव कर लिया है। तो यहाँ पे रन आ रहा है आपको, तो यहाँ पे रन पे आपको क्लिक करना है। तो ये python स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट होना स्टार्ट होगी। तो यहाँ पे देखिए आपको आउटपुट नज़र आ रहा है। यहाँ पे पहले मैंने ए इक्वल टू टेन दिया तो उसका टाइप क्या आ रहा है, क्लास टाइप क्या आ रही है, ए रिटर्न कर रहा है, क्लास इंटीजर टाइप आ रही है। <clears throat> Type दूसरा प्रिंट मैंने किया बी का, तो बी के लिए टाइप ऑफ बी क्या है, क्लास क्या है, फ्लोट आ रही है। और फिर third c equal to four plus three j करा तो प्रिंट फंक्शन जब लगाया, टाइप फंक्शन यहाँ पे चेक कर रहा है, तो यहाँ पे टाइप ऑफ सी क्या आ रहा है, क्लास क्या आ रही है, कॉम्प्लेक्स आ रही है। तो यहाँ से आपको कितना क्लियर हो गया कि जो न्यूमेरिक टाइप है उसको हमने यहाँ पे समझ लिया। तो इस वीडियो में हम इतना ही डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट जो वीडियो हमारा होगा उसमें हम नेक्स्ट वीडियो में बाकी के डेटा टाइप्स जैसे कलेक्शन डेटा टाइप है उसको हम डिस्कस करेंगे। तो आपसे लास्ट में रिक्वेस्ट है कि अभी तक हमने हमारा ये चैनल Maulik Learning सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे learning platform learning dot Maulik analytics मैंने learning dot Maulik analytics dot com पर भी आइए और इसको एक्सेस कीजिए। Thank you.